वंदे मातरम, बहुत स्वागत है आप सभी का Network10 पर। आपके साथ मैं हूं मनीषा शर्मा। नेशनल हेराल्ड से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सोनिया गांधी से तीसरे दिन प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के अधिकारी पूछताछ कर रहे हैं। उन्होंने पूछताछ की और सोनिया अपनी बेटी प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ ईडी के दफ्तर पहुंची। सोनिया से पूछताछ के विरोध में कथित बागी गुट जी ट्वेंटी थ्री के नेता आनंद शर्मा और गुलाम नबी आजाद ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। दूसरी तरफ बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कांग्रेस पर निशाना भी साधा। इससे पहले सोनिया गांधी से दो दिन में करीब आठ घंटे की पूछताछ हो चुकी है। ईडी सोनिया गांधी से सवाल जवाब के जरिए ये जानने की कोशिश कर रही है कि हेराल्ड अखबार की मालिकाना कंपनी एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड का किन हालात में और कैसे यंग इंडियन कंपनी ने अधिग्रहण किया। यंग इंडियन में सोनिया और राहुल गांधी की बड़ी हिस्सेदारी है। वहीं आज सोनिया गांधी से चार घंटे की पूछताछ हुई है और पूछताछ के बाद ईडी दफ्तर से सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा निकल गई हैं। हालांकि अभी तक अगला समन जारी नहीं हुआ है, लेकिन फिलहाल जो चार घंटे की पूछताछ थी उसमें कई चीजें सामने आई हैं।
हमारे साथ कुमारी शैलजा मौजूद है। मैडम, आज ईडी की पूछताछ को लेकर कांग्रेस का विरोध प्रदर्शन सत्याग्रह हो रहा है, इसके बारे में।
विरोध प्रदर्शन हमारा होता रहेगा क्योंकि हमने लोगों की आवाज़ को उठाना है, जनता की आवाज़ को उठाना है। चाहे ये हमारे नेता राहुल जी, सोनिया जी को कितना ही प्रताड़ित करें, उनकी आवाज़ को नहीं रोक पाएंगे, हमारी आवाज़ को नहीं रोक पाएंगे। हम उनकी उन पीछे खड़े हैं, उनके साथ खड़े हैं। आज के दिन बहुत से मुद्दे हैं जिनके खिलाफ कांग्रेस पार्टी लगातार आवाज़ उठाएगी, चाहे बेरोज़गारी की बात हो, महंगाई की बात हो, जीएसटी की बात हो या कोई भी मुद्दा हो, इन सब मुद्दों को कांग्रेस पार्टी सड़क से लेकर सदन तक उठाती रहेगी।